नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि वृश्चिक राशि वाले जातकों का दिसंबर 2023 का महीना कैसा रहेगा और दिसंबर के महीने में आपको क्या-क्या परिणाम देखने को मिलेगा, आपको अपने स्वास्थ्य में कैसा रिजल्ट देखने को मिलेगा, आपको अपने करियर में, व्यापार में किस प्रकार का लाभ हानि देखने को मिलेगा, क्या आपका व्यापार अच्छा चलेगा या फिर नहीं, नौकरी में प्रमोशन होगी या फिर नहीं, नौकरी में सैलरी में वृद्धि होगी या फिर नहीं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बताएंगे। और साथ ही हम बताएंगे आपका प्रेम प्यार अच्छा रहेगा कि नहीं, वैवाहिक जीवन, दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा या फिर नहीं। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि वृश्चिक राशि वाले जातकों का दिसंबर 2023 में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो केतु आपके इलेवेंथ हाउस में स्थित रहेंगे और फिफ्थ हाउस के स्वामी के रूप में बृहस्पति आपके सिक्स हाउस में मौजूद रहेंगे और फोर्थ हाउस में शनि रहेंगे। तो यहाँ पर सुख सुविधाओं में कमी रहेगी, साथ ही आपके माता-पिता का स्वास्थ्य भी खराब रहेगा जिससे कि धन खर्चे होंगे और आपके भी थोड़ा सा स्वास्थ्य यहाँ खराब होते हुए नजर आएगा। सिर में दर्द रहेगी, चिंता रहेगी और थोड़ा सा थकावट भी देखने को मिलेगा। शनि आपके फोर्थ हाउस में मौजूद हैं तो मन में भी थोड़ा सा भय रहेगा। तो यहाँ पर आप अपने आप को असुरक्षा महसूस करेंगे। जांघों में दर्द, पैरों में दर्द देखने को मिल सकता है। और बात की जाए कि वृश्चिक वाले जातकों का दिसंबर 2023 में आपका प्रेम प्यार और वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। वृश्चिक राशि वाले जातक बहुत ही सावधान रहिएगा, क्योंकि जो जो लोग आप पहले से रिलेशन में हैं तो उनके लिए चेतावनी है कि आप दोनों थोड़ा सा सोच समझकर डिसीजन लें और एक दूसरे को समझने के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रयास कीजिएगा, अन्यथा आपका रिलेशन टूट जाएगा। कोई तीसरा पर्सन की वजह से आपका रिलेशन खराब हो सकता है। दिसंबर 2023 के अंत में शुक्र आपके फर्स्ट हाउस में विराजमान रहेंगे, तो वृश्चिक राशि वाले जातकों के प्रेम और वैवाहिक जीवन थोड़ा सा यहाँ पर सही रहेगा। और वृश्चिक राशि वाले जातक अगर आप किसी को पसंद करते हैं या फिर शादी करना चाहते हैं तो ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा, वो भी दिसंबर के अंतिम महीने का समय बहुत ही अच्छा रहेगा। आप शादी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन बृहस्पति सिक्स हाउस में विराजमान है तो यहाँ पर वैवाहिक जी, जीवन जो रहेगा थोड़ा सा बहुत ही ज़्यादा खराब रहेगा, सावधान रहिएगा ऐसे समय में। बृहस्पति आपके फिफ्थ हाउस के स्वामी के रूप में सिक्स हाउस में विराजमान है, तो यहाँ पर रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा समस्याएं देखने को मिल सकती हैं।
जो लोग प्रेम के बंधन में बंधे हुए हैं उनको सामान्य रिजल्ट मिलेगा, मतलब कि ना बहुत अच्छा और ना ही ज़्यादा बहुत खराब। बृहस्पति आपके सिक्स हाउस में विराजमान हैं, तो सिक्स हाउस है कुंडली का अच्छा नहीं माना जाता है, तो यहाँ पर आपके रिलेशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट होगी, लड़ाई झगड़े देखने को मिलेगा। जो लोग शादीशुदा हैं तो दिसंबर का महीना ज़्यादा खास नहीं रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपके वैवाहिक जीवन में लड़ाई झगड़ा नोकझोंक बने रहेगा। बात की जाए कि वृश्चिक राशि वाले जातकों का दिसंबर 2023 में आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। बृहस्पति देव आपके सिक्स हाउस में विराजमान हैं, तो यहाँ पर वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए पारिवारिक जीवन में सामान्य रिजल्ट देखने को मिलेगा। चौथे भाव में विराजमान है शनिदेव। यहाँ पर परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े देखने को मिल सकती हैं, साथ ही बेकार की बहस छिड़ सकती हैं, तो इसलिए आप यहाँ पर सतर्क रहें। दिसंबर का महीना वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए पारिवारिक जीवन में काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दिसंबर का महीना आपके पारिवारिक जीवन के लिए बिल्कुल भी सही नहीं रहेगा। अब बात करते हैं कि वृश्चिक राशि वाले जातकों का दिसंबर 2023 में आपका आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। दिसंबर 2023 में वृश्चिक जात के लोगों को सामान्य परिणाम मिलेंगे। वृश्चिक राशि वाले जातकों के दिसंबर के महीने में फालतू के खर्चे होंगे। गुरु आपके सिक्स हाउस में विराजमान हैं, तो यहाँ पर खर्चों में बढ़ोतरी देखने को मिलेंगी। साथ ही आपको अपने ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कर्ज भी लेना पड़ सकता है या फिर आप लोन ले सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप पहले से लोन लिए हैं तो आप लोन में दबते चले जाएंगे, तो आर्थिक स्थिति आपकी सही नहीं रहेगी और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। लेकिन वहीं केतु आपके इलेवेंथ हाउस से में है, तो यहाँ पर आपको पैतृक संपत्ति से लाभ देखने को मिल सकता है। अपने खर्चों को पूरा करने के लिए यहाँ पर सक्षम रहेंगे। इस राशि के जातकों को जितना भी पैसा कमाएंगे तब भी आपको संतुष्ट नहीं रहेगा। वृश्चिक राशि वाले जातक अगर आप पार्टनरशिप में काम करना चाहते हैं या फिर कोई अपना खुद का व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो ये समय अभी आपके लिए सही नहीं रहेगा। थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, उसके बाद आप कर सकते हैं। अब बात की जाए कि वृश्चिक राशि वाले जातकों का करियर कैसा रहेगा दिसंबर 2023 में, तो आपको मिश्रित परिणाम देखने को मिलेगा, क्योंकि शनि आपके फोर्थ हाउस में रहेंगे, तो आपको अपना काम पूरा करने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है और आपका जो मन है तो एकाग्र नहीं रहेगा।
करियर में आपको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, साथ ही आप अपनी नौकरी को बदलने के लिए मजबूर हो जाएंगे। आप अपने नौकरी में असंतुष्टि देखेंगे। वृश्चिक राशि वाले जातकों को नौकरी के संबंध में सतर्क रहना है, क्योंकि आपकी नौकरी है वो छूट सकती है और या फिर आपका नौकरी में काम करने का मन न लगे, तो इसलिए आप थोड़ा सा सतर्क रहें। और जो जातक खुद का व्यवसाय चला रहे हैं तो उन्हें भी इतना ज़्यादा परिणाम देखने को नहीं मिलेगा, इतना अच्छा आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।